कोलेनकाइमा सेल्स और स्क्लेरेनकाइमा सेल्स दोनों ही सेल्स जो हैं प्लांट बॉडी को सपोर्ट और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। जो स्क्लेरेनकाइमा सेल्स होते हैं वो देखिए, ये तो एक रूट का सेक्शन ऐसे काट दिया गया, या स्टेम का है, या लीव का सेक्शन है, तो इसमें उनकी सारी पोजीशंस जो हैं टिश्यू लेयर की क्लियर हैं। ये इसमें जो एंडोडर्मिस के नीचे पेरिसाइकिल पाई जाएगी, तो पेरिसाइकिल जो है वो one to several layers thick होगी और उसके नीचे जो है यहाँ पर स्क्लेरेनकाइमा सेल्स पाए जाएंगे। और ये स्क्लेरेनकाइमा सेल्स जो होते हैं ये दो फॉर्म में मिलते हैं, एक तो ये फाइबर्स होते हैं और स्क्लेरेनकाइमा स्क्लेरिएट्स के फॉर्म में मिलेगा। एक ये फॉर्म है और दूसरा ये स्क्लेरिएट्स फॉर्म है। तो दो फॉर्म में ये, आ, प्लांट्स के अंदर मिलेंगे और इनका फंक्शन होगा प्लांट को सपोर्ट और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना। शुरू में जब ये मैच्योर हो जाते हैं तो इनका प्रोटोप्लास्ट जो है फिनिश हो जाता है, समाप्त हो जाता है, तब ये जो है डेड सेल के रूप में हो जाते हैं। तो ये जो स्क्लेरेनकाइमा फाइबर्स के रूप में होगा वो देखिए फाइबर्स के रूप में, और ये देखिए फाइबर्स जो हैं ये ओवरलैपिंग होते हैं। ओवरलैपिंग जैसे ये ये है सेल और दूसरा सेल ये हो गया, तब तक तीसरा सेल ऐसे थोड़ा थोड़ा ओवरलैप करेंगे और ये एक दूसरे के साथ इंटरलॉकिंग भी कर लेते हैं। तो इंटरलॉक करके ये एक बंडल बना लेते हैं। ये सिंगल भी पाए जाएंगे, ये बंडल के फॉर्म में भी पाए जाएंगे, क्योंकि इनका काम ही है सपोर्ट और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना। ये सेल्स जो हैं इनमें देखिए सिंपल, अ, पिट्स पाए जा रहे हैं और जो पिट्स होंगे वो लिग्निफाइड नहीं होंगे, वहाँ पर लिग्नन नहीं पाया जाएगा। और रेस्ट ऑफ द फाइबर्स जो होता है उसमें, अ, थिक, अ, लिग्नन पाई जाएगी। तो जिसमें लिग्नन पाया जाएगा उसे कहेंगे लिग्निफाइड। तो लिग्निफिकेशन से इसकी स्ट्रेंथ मेनी फोल्ड बढ़ जाती है, इसकी, अम, वहन करने की क्षमता, मैकेनिकल स्ट्रेंथ को बर्दाश्त करने की क्षमता मेनी फोल्ड इंक्रीज कर जाती है और ये प्लांट को जो है मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। इनके कारण प्लांट्स में दो चीज़ें होती हैं, एक तो ये, अ, मैकेनिकल स्ट्रेंथ, ये इनको के वजह से इसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ इंक्रीज कर जाती है। टेंसाइल स्ट्रेंथ के मीनिंग हो गया बच्चों कि अगर इसको स्ट्रेच किया जाए तो ये जल्दी स्ट्रेच ना हो, वो उसको रेजिस्ट करे, तो टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत जाती हो, बहुत अधिक होती है। और दूसरा इनका एक और हो जाता है कि इनकी कॉम्प्रेशनल स्ट्रेंथ भी बहुत हो जाती है। जैसे अगर इन सबको लेके ऐसे कॉम्प्रेस किया जाए तो ये दब के थोड़ा सा और इसका डायमीटर कम हो जाए, तो इनके वजह से इनकी कॉम्प्रेशनल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होने की वजह से ये कॉम्प्रेस नहीं हो पाते हैं। जैसे हम लोग अपने बेल्ट लगाते हैं, अब बेल्ट के बकल को टाइट करते जाते हैं और ये कॉम्प्रेस होता जाता है, तो ये जहाँ पर फाइबर्स पाए जाएंगे वहाँ पर कॉम्प्रेशन नहीं हो जाएगा, वो दब नहीं पाएंगे। तो ये दो चीज़ें ये प्रोवाइड करता है, एक टेंसाइल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, दूसरा कॉम्प्रेशनल स्ट्रेंथ इसको इन टिश्यूज़ के द्वारा प्लांट्स को प्रोवाइड होती हैं। ये पिट्स जब सेल की डेथ हो जाती है, जब प्रोटोप्लास्ट समाप्त हो जाता है, तो ये पिट्स जो हैं वो नॉन फंक्शनल हो जाते हैं। ये स्क्लेरेट्स है, ये देखिए इसमें ये कैनाल सिस्टम से ब्रांच है, इसमें लिग्निफिकेशन है। और लिग्निफिकेशन इस सेल का कैसे हो रहा है, देखिए ये जो लिग्निफिकेशन है वो बाहर से अंदर की तरफ जा रहा है, तो इसकी स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ती जाती है। ये सीड कोट में जैसे ज़्यादा पाया जाएगा, सीड की जो कोटिंग होगी उसमें स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा। जो ये फाइबर्स हैं जो इसमें पिट्स पाए जा रहे हैं, सिंपल पिट्स, तो फाइबर्स जब आगे आप जाइलम टिश्यू पढ़ेंगे तो फाइबर्स वहाँ भी पाए जाएंगे, लेकिन ये फाइबर्स और वो फाइबर्स थोड़ा सा डिफरेंट होंगे, क्योंकि जाइलम के जो फाइबर्स होंगे वो प्योरली मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेंगे, और इसमें जो स्क्लेरेन्काइमा के जो फाइबर्स हैं वो उसमें थोड़ा सा जब तक ये लिविंग हैं तब तक ये कंडक्शन का, वाटर कंडक्शन का भी काम करेंगे।